Hello students, welcome back to Smart Knowledge. और आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी class ninth mid term exam की जो आंसर की है वो सब्जेक्ट है हिंदी। सो आई होप आपको जो ये आंसर की है ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगी आपके जो मार्क्स हैं उनको देखने में कि आपने कितना स्कोर किया है। सो, यहाँ पे सबसे पहले देखिए गद्यांश दिया गया है, आपने इसको अच्छे से पढ़ लिया होगा। तो इसके फर्स्ट का जो आंसर रहेगा वो रहेगा क, सेकंड का आंसर रहेगा ख जंगली जानवर, थर्ड का जो आंसर रहेगा बच्चों वो घ है, ताकि उन्हें विलुप्त होने के खतरे से बाहर किया जा सके। उसके बाद फोर्थ का आंसर रहेगा ख, फिफ्थ का आंसर रहेगा गद्यांश के अनुसार सामूहिक प्रयास का क्या आशय है, ये क रहेगा। उसके बाद देखिए ये काव्यांश आपको दिया गया है, इसके भी प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। तो इसमें पहले का आंसर रहेगा यहाँ पे सोने की, दूसरे का आंसर रहेगा फूल की कलियों की, तीसरे का आंसर रहेगा ग कीर्ति गा, गीत गा रहे हैं, फोर्थ का आंसर रहेगा विजय का उजगो जय घोष करना, ये कवि कहना चाहता है, करना चाहता है। उसके बाद है कविता की राह में भिखारी बनकर कौन खड़ा है, तो चांद खड़ा है। उसके बाद यहाँ पे अथवा में भी एक काव्यांश दिया गया है, तो यहाँ पे कवि ने नरव्याघ्र शब्द का प्रयोग किसके लिए किया है, दुर्योधन के लिए। कवि किसके समक्ष क्षमाशील होने की बात करता है, दुश्मन के। कवि ने दुष्ट शब्द का प्रयोग किसके लिए किया है, कौरवों के लिए। काव्यांश में पांडवों की विनयशीलता को कौरवों ने क्या समझा, कायरता, ये आ जाएगा। और उसके बाद कवि के अनुसार क्षमा किस पर शोभती है, शक्तिशाली पर, ख आ जाएगा। उसके बाद व्याकरण दी गई है, दुरुपयोग शब्द में उप, इसमें उपसर्ग है दुर, इसमें प्रयुक्त उपसर्ग है सद, सजावट में इसमें सत आएगा, सद नहीं आएगा सत आएगा। सजावट में प्रत्यय है आवट, झगड़ालू में प्रत्यय है आलू, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए अनुकरणीय शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय है अनु जमा ई, अनु और ईय। उसके बाद देखिए निर्देशानुसार उत्तर लिखिए। चौराहा में प्रयुक्त समास कौन सा है, यहाँ पे द्विगु समास है। पाप पुण्य का समा सामासिक विग्रह और समास का नाम क्या है, पाप और पुण्य, द्वंद्व समास हो जाएगा। नीलकंठ नीला है कंठ जिनका, अर्थात शिव शब्द में प्रयुक्त समास कौन सा है, बहुव्रीहि समास है। कौन सा हो जाएगा, बहुव्रीहि हो जाएगा। शक्ति के अनुसार समास विग्रह के लिए सामासिक शब्द है यथाशक्ति। महात्मा शब्द का सामासिक विग्रह क्या है, महान है जो आत्मा, यानी क। उसके बाद नेक्स्ट देखिए प्रश्न पाँच है, वाह क्या सुंदर दृश्य है, अर्थ के आधार पर वाक्य भेद है, तो इसमें क्या आ जाएगा, वाह क्या सुंदर दृश्य है, ये विषमादि वाचक है। उसके बाद सेकंड, आप जा सकते हैं, अर्थ के आधार पर वाक्य भेद, ये आज्ञावाचक है, ये आपका निषेधवाचक हो जाएगा, नहीं आ गया। सूर्य पूर्व दिशा में उदित होता है, वाक्य का निषेधावाचक वाक्य में परिवर्तन करना है तो सूर्य पूर्व में उदित नहीं होता है, ये आ जाएगा, इसका आ जाएगा क, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट, इसका सिक्स्थ का आ जाएगा क अनुप्रास, इसका ख आ जाएगा। पल पल प्रकृति परिवर्तित होती, इसका ग आ जाएगा अनुप्रास। उसके बाद मुख बाल रवि समलाल होकर ज्वाला सा बोधित हुआ, इसका ख, इसका घ उपमालंकार।
फिफ्थ का क रहेगा, चारू चंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है प्रश्न सात, इसमें आपको गद्यांश दिया गया है, सही विकल्प चुनना है और हीरा मोती और जो है ना वो वाला उस चैप्टर से है ये आपका। इसमें पहले का जो आंसर रहेगा हीरा और मोती है, ठीक है। उसके बाद है ग संगठित शत्रुओं से लड़ने का अनुभव नहीं था। गद्यांश के अनुसार जो है सांड क्या चाहता था, तो ये एक एक करके दोनों को गिरा ले। उसके बाद है नेक्स्ट का ख रहेगा और उसके बाद फिफ्थ का रहेगा क बेदम होकर गिर गया। उसके बाद प्रश्न आठ है, सही उत्तर विकल्प चुनना है। कैद खाने को क्या कहा जाता है? कांजी हाउस कहा जाता है। लहासा की ओर पाठ किस प्रकार की साहित्यिक रचना विधा है? तो ये यात्रा वृत्तांत है। उसके बाद निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर आपको उत्तर देने हैं, तो यहाँ पे आप इसको पढ़ लेंगे और उसके बाद जो यहाँ से आंसर देंगे। मनुष्य रूप में रसखान कवि कहाँ बसना चाहते थे? ख गोकुल में। पशु रूप में कवि रसखान किसके साथ चलने की इच्छा करते थे? नंद की गायों के साथ। रसखान कवि पर्वत पर किस रूप में रहना चाहते हैं? पत्थर रूप में। पक्षी रूप में कवि किस पेड़ पर बसना चाहते हैं? कदम्ब। कालिंदी कूल से कवि का क्या आशय है? तो यमुना का तट। और निम्नलिखित प्रश्नों का सही जो है विकल्प चुनना है, तो इसमें खा आ जाएगा सोने की कलश में शराब से। कबीरदास के अनुसार परमेश्वर कहाँ बसते हैं बसते हैं? तो स्वयं के भीतर, तो इसमें आ जाएगा स्वयं के भीतर। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, ये वर्णात्मक प्रश्न है जिनके उत्तर आपको लिखने थे। एंड उसके बाद यहाँ पे भी कुछ प्रश्न दिए गए हैं, एक विशेष अनुच्छेद आपको लिखना था पाँच नंबर में, और उसके बाद एक पत्र आपको लिखना था। यहाँ पे एक एक पत्र इनमें से फिफ्टीन में आपको पत्र लिखना है, सिक्सटीन में भी जो है आपको एक लघु कथा लिखनी है और यहाँ पे आपको संवाद लिखना था। तो ये था बच्चों आपका कंप्लीट पेपर एंड आंसर की। I hope आपके लिए ज़रूर बेनिफिशियल रहेगी। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।